कहते हैं अगर दिल खोल के हंसली होते यारों के संग तो आज दिल खोलना ना पड़ता औजारों के संग। क्या दिल के टूटने से किसी का डेथ हो सकता है? The answer is yes, दिल के टूटने से किसी की डेथ हो सकती है। दिल का टूटना मतलब अचानक जॉब चले जाना, धोखा होना, रिलेशनशिप का अचानक ब्रेक हो जाना, डाइवोर्स हो जाना, या फिर घर में किसी की डेथ हो जाना। इन सारे सर्कमस्टेंस में इंसान एक्सट्रीम पेन में चला जाता है, depression में चला जाता है, जिसे हम बोलते हैं दिल का टूटना। क्या दिल के टूटने का मतलब एक्चुअली दिल का टूटना होता है? दिल यानी कि हार्ट, हार्ट को अगर आप फिजियोलॉजिकली देखें तो अंदर से एक्चुअली वो डिस्टॉर्ट हो जाता है। देखिए स्क्रीन में आपको पता है कि हार्ट के चार चैम्बर होते हैं, उसमें से जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, जब कोई इंसान एक्सट्रीम पेन में होता है, depression में होता है, तो उस, वो डिस्टॉर्ट हो जाता है, उसकी साइज़, उसका साइज़ बड़ा हो जाता है, जिसे हम बोलते हैं Medical भाषा में टैकोत्सुबो कार्डियोमायोपैथी। टैकोत्सुबो क्या होता है? ये एक जापानीज टर्म है और इसका मतलब है एक तरह का पॉट जो जापानीज लोग यूज़ करते हैं ऑक्टोपस को पकड़ने के लिए, यानी कि ऑक्टोपस अंदर तो चला जाता है लेकिन बाहर नहीं निकल सकता है। सो लेफ्ट वेंट्रिकल का shape looks like this, shape उसका बड़ा हो जाता है, कुछ ऐसा बन जाता है। ज़रा सोचिए, एक हार्ट जिसके तीनों चैम्बर, तीन चैम्बर छोटे हैं और चौथा चैम्बर बड़ा हो गया, उसका साइज बिगड़ गया है, ऐसा हार्ट जीवन में आपको कहाँ तक साथ देगा? इस बात का अंदाज़ा लगाने के लिए आप सोचिए, आपके पास एक कार है, उसके चार में से एक पहिए को निकाल के ट्रक का पहिया लगा दें, ट्रैक्टर का पहिया लगा दें, तो ऐसे में ये कार आपको कहाँ तक ले जाएगा, कहाँ तक आपका साथ देगा? That is what is happening with Takotsubo cardiomyopathy. In fact दुनिया में हर दस में से एक heart attack death is actually not because of heart attack, it is because of Takotsubo cardiomyopathy. मतलब ये कि ऐसे में जो इंसान के इनिशियल सिम्टम्स होते हैं वो हार्ट अटैक के पेशेंट्स की तरह ही होते हैं, उसी तरह का पेन होता है, उसी तरह का डिस्कम्फर्ट होता है। लेकिन ऑटोप्सी में पता चलता है कि कोई ब्लॉकेज नहीं था, एक्चुअली लेफ्ट वेंट्रिकल का साइज बड़ा हो गया था। सो, इस तरह की सिचुएशन से कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करें, कैसे अपने आप को बचाएं, दिल के टूटने से हमारा हार्ट एक्चुअली फेलियर में ना कन्वर्ट हो जाए, ऐसे में क्या करें? एक बात हमें समझना होगा, चाहे कोई अमीर हो या गरीब हो, चाहे कोई डेवलपिंग कंट्री में रहता हो या डेवलप्ड देश का निवासी हो, छोटा हो या बड़ा हो, दुनिया में हमेशा अनसर्टेनिटीज़ रहती ही हैं। इंसान के जीवन में हर तरह के रंग होते हैं, खुशी और गम साथ साथ चलती ही हैं। सो, ऐसे में अगर कुछ टेक्निक, कुछ टूल्स आपके पास हों तो आपके पास साहस आ सकता है बड़े से बड़े चैलेंजेस, बड़े से बड़े स्ट्रेस का सामना करने के लिए। इसमें आपको समझना होगा कि एक्चुअल mechanism क्या है।
ब्रेन जो कि एक तरह का हार्मोन रिलीज करता है जिसे हम बोलते हैं ऑक्सीटोसिन, हैप्पीनेस हार्मोन। और कई बार ब्रेन हैप्पीनेस हार्मोन उतना प्रोड्यूस नहीं कर पाता जितना उसको प्रोड्यूस करना चाहिए। As a result we start feeling low. इसका कारण है कि ब्रेन को ऑक्सीटोसिन प्रोड्यूस करने में एनर्जी की ज़रूरत होती है और एनर्जी के लिए सिर्फ एक ही सोर्स है, glucose. And unfortunately brain glucose को स्टोर नहीं कर सकता। ऐसा कोई mechanism ब्रेन के पास नहीं है। ग्लूकोज के सप्लाई के लिए ब्रेन निर्भर है ब्लड पे। और सुबह जब आप उठते हैं, आठ घंटे सोने के बाद आठ घंटे पहले आपने खाया होता है, ऐसे में आपका ग्लूकोज का सप्लाई टुवर्ड्स द ब्रेन वो कम होने लगता है। So the most important thing is your breakfast, make it a fruit breakfast. सुबह उठ के याद रखिए, fastest and most reliable and the best way to supply glucose to the brain is through the fruits. The kind of glucose which you get through fruits are the glucose which are required the most by the brain. जैसा कि मैं अक्सर DIP diet में आपको बताता आया हूँ। So that becomes your first step. सुबह का नाश्ता बारह बजे तक का खाना, मेक इट फ्रूट ब्रेकफास्ट। और साथ ही में रात को सोने से पहले एक चुटकी सैफरन यानी कि केसर लेके एक कप गर्म पानी में डालिए, दो तीन मिनट वेट कीजिए, फिर चाय की तरह से पी लीजिए, सो जाइए। सैफरन आपको प्रोटेक्ट करेगा कॉर्टिसोल, जिसे हम बोल सकते हैं सैडनेस हार्मोन, उसके प्रोडक्शन को कम करने में। एक तरफ हैप्पीनेस हार्मोन का प्रोडक्शन बढ़ाने में मदद करेगा फ्रूट ब्रेकफास्ट, तो दूसरी तरफ सैफरन आपकी मदद करेगा सैड हार्मोन को घटाने में। And that is the first step, the physical aspect. अब बात करते हैं psychological aspect, the second step. इसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा सिर्फ एक किताब, how to stop worrying and start living, चिंता छोड़ो और सुख से जियो, डेल कार्नेगी। अगर आप बोलते हैं कि मैं जीवन में सिर्फ एक ही किताब पढ़ना चाहूँगा, तो मैं बोलूँगा ये किताब पढ़िए। ये किताब फ्रीली अवेलेबल है, आप चाहे तो स्क्रीन पे दिए हुए लिंक में जाके इस किताब को डाउनलोड कर सकते हैं। आप ये तय कीजिए कि रोज़ दिन में कभी भी किसी भी पन्ने को खोलेंगे और एक पेज या दो पेज ज़रूर पढ़ेंगे। अगर ऐसा कर लेंगे तो आपके ब्रेन में पॉजिटिविटी आएगी, और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए किसी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन के सामना करने के लिए। That is all step two. अब बात करते हैं step three. Step three means synchronizing between the physical and the psychological aspect, mind and body का कनेक्शन। इसके लिए the best way is fifteen minutes exercise under sunlight. Sunlight के नीचे पंद्रह मिनट कोई भी exercise, but the best form of exercise is the exercise जहाँ पे आपका मेटाबॉलिक इक्विवेलेंट फाइव और फाइव पॉइंट फाइव के बीच में हो और जहाँ पे आपका heart rate seventy percent of the maximum heart rate हो। अगर ऐसा कोई एक्सरसाइज कर पाएँ तो उसका इफेक्ट बहुत ज़्यादा प्रभावशाली होगा और बहुत जल्दी आएगा।
ऐसे में हमने डिज़ाइन किया एक खास एक्सरसाइज जिसका नाम है S M A R D, slow martial arts to reverse diseases. अगर ये एक्सरसाइज आपको सीखना है, इसकी ट्रेनिंग लेनी है, तो मैं आपको मिलूंगा 1st September 2019, यानी कि this month, coming month, Kamani auditorium में सुबह 9 बजे। और ये 4 घंटे की ट्रेनिंग है और इस ट्रेनिंग में सिर्फ मैं आपको स्मार्ट के बारे में ही नहीं बताऊंगा, slow martial arts to reverse disease सिर्फ इसकी ट्रेनिंग नहीं होगी, इसकी टेक्निक के बारे में नहीं, not only you will get to know about this, बल्कि इस ट्रेनिंग में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बीमारियों से पीछा छुड़ाएं और कैसे आप दवाइयों से पीछा छुड़ाएं। दवाइयों से पीछा छुड़ाने के लिए आपको बीमारियों से पीछा छुड़ाना पड़ेगा। दवाइयाँ आप लेते हैं बीमारियों की वजह से और कभी आप दवाइयाँ लेते हैं बीमारियों के डर की वजह से। कहीं पोलियो ना हो जाए तो पोलियो वैक्सीन ले रहे हैं, जबकि असली बात तो यह है कि हमारे देश में ज़्यादा बच्चे पोलियो से ग्रस्त हैं, पोलियो वायरस की वजह से नहीं, पोलियो वैक्सीन की वजह से। So I invite you to be a part of the training called the shocking truth from the polio drops to insulin shots. ये 4 घंटे की ट्रेनिंग में आपको एक खास तरह का डायबिटीज़ चेस गेम दिया जाएगा, a kind of game which can help you to calculate how to taper down the insulin or the medicine in response to the food, a special kind of diet which can help you reverse diabetes, heart disease, etc. इस ट्रेनिंग में walk-ins are not allowed, walk-ins allowed नहीं है। आपको अपना नाम रजिस्टर करना पड़ेगा और रजिस्टर करने के लिए आप स्क्रीन पे दिए हुए लिंक में जा सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, थोड़ी सी सीट रह, रह गई हैं। ये जो लिंक है अगले 4 दिन के लिए ओपन रहेगा, उसके बाद ये लिंक क्लोज हो जाएगा। So hope to see you on 1st September in Kamani Auditorium at 9 a.m. in New Delhi. Thank you.